क्या आप जानते हैं कि आपका ब्लड लाल क्यों होता है? ब्लड में तीन कंपोनेंट्स होते हैं, red blood cells, white blood cells और प्लेटलेट्स। और ये रेड ब्लड सेल्स जो होते हैं ये हमारे खून को लालपन देते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं बिकॉज इनमें होता है हीमोग्लोबिन, हीम प्लस ग्लोबिन, और हीम बनता है iron से। तो iron की जब कमी हो जाती है तो anemia हो जाता है, और जब anemia हो जाता है तो हीमोग्लोबिन कम हो जाता है, और हीमोग्लोबिन आरबीसीज ही हैं जो ऑक्सीजन को हमारे टिश्यूज तक ले जाते हैं, इसलिए ये ऑक्सीजन कैरियर के रूप में काम करते हैं। जब हीमोग्लोबिन ही कम हो गया, आरबीसीज कम हो गए, तो पेशेंट anemic हो जाता है। अब हम जानेंगे कि pregnancy में इसका क्या प्रभाव पड़ता है। Pregnancy में इसका गर्भस्थ शिशु पे प्रभाव पड़ता है, माँ पे प्रभाव पड़ता है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम iron deficiency anemia के बारे में जानेंगे, हमें क्या करना चाहिए, हमें कब iron शुरू करना चाहिए। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और हाँ, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि मैं ऐसे ही अच्छे वीडियोस आपको लाती रहूँगी। नमस्कार, मैं doctor Anshu Jindal, Jindal hospital से। मैं एक IVF स्पेशलिस्ट, ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट हूँ। और हाँ, pregnancy में खून की कमी क्यों देखने को मिलती है? क्योंकि जैसे ही आप प्रेग्नेंट होते हैं तो आपका ब्लड वॉल्यूम बढ़ता है, ऑलमोस्ट डबल हो जाता है, 50% डबल हो जाता है। बट आरबीसीज जो हैं, रेड ब्लड सेल्स, वो केवल 25% ही बढ़ते हैं। तो खून पतला हो जाता है और खून की कमी देखने को मिलनी शुरू हो जाती है। और ये उन पेशेंट्स में ज़्यादा होती है जिनकी pregnancy के शुरू में ही iron deficiency या खून की कमी है जिनको। इसलिए pregnancy प्लान करने से पहले अपनी खून की कमी को ठीक रखें। और आरबीसीज बनाने के लिए हमें चाहिए iron, बी ट्वेल्व विटामिन और बी नाइन या फोलेट विटामिन, जिसे फॉलिक एसिड भी कहा जाता है। इन तीनों में से किसी भी की कमी होने से भी anemia बन जाता है। इसलिए pregnancy शुरू करने से पहले iron ठीक रखें, फॉलिक एसिड की गोली शुरू करें और अगर आपका विटामिन बी ट्वेल्व कम है तो उसकी भी गोली भी आप शुरू कर सकते हैं। और अगर इसका निवारण ठीक टाइम पे ना किया जाए तो सांस लेने में दिक्कत, लो ब्लड प्रेशर, फोकस ना कर पाना और हाँ, एक बहुत ही यूनिक सिम्टम है जो केवल anemic पेशेंट में देखा जाता है, यानी कि मिट्टी खाने का मन या चौक खाने का मन करने लगे तो सोचिए कि anemia बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और आपके डॉक्टर आपको कैसे बताएंगे कि आप anemic हैं? आपकी आईज में, आपकी आंखों से देख के, नाखून से देखकर, और हाँ as a gynaecologist I can say कि जब हम पेल्विक चेकअप करते हैं तो विजाइना के कलर से भी मैं बता सकती हूँ कि पेशेंट anemic है या नहीं है। तो जब पहले माँ को anemia होता है तो उसके जो iron स्टोर्स हैं, जहाँ पे जैसे हम अपने घर में भी अपना रसद अपने स्टोर्स में रखते हैं, इसी तरह बॉडी में भी iron के स्टोर्स होते हैं। जब anemia होता है तो iron स्टोर से iron मोबिलाइज होता है, बट जब स्टोर भी ख़त्म हो जाते हैं तो फिर दिक्कतें और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। माँ को इन्फेक्शंस होने लगते हैं, उसकी इम्यूनिटी लो हो जाती है और गर्भस्थ शिशु पे भी इसका असर पड़ने लगता है, वो कमज़ोर होने लगता है और जब वो जन्म लेता है तो उसमें खून की कमी होती है, वो पनप नहीं पाता, उसके जो डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स होते हैं वो डिले हो जाते हैं और उसको उसकी ग्रोथ भी कम हो जाती है। और जन्म के बाद माँ को भी दूध पिलाने में दिक्कतें आ सकती हैं, दूध कम बन सकता है और हाँ, पोस्टपार्टम डिप्रेशन यानी कि डिलीवरी के बाद डिप्रेशन की संभावना भी ज़्यादा anemic पेशेंट्स में देखी जाती है। अब आप जानना चाहेंगे कि iron के कौन से टेस्ट कराए जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट है हीमोग्लोबिन टेस्ट, जो हम कंप्लीट ब्लड काउंट से करते हैं। साथ ही साथ हम ये भी देखते हैं कि पेशेंट को anemia किस प्रकार का है, क्योंकि anemia भी दो प्रकार के होते हैं। iron deficiency anemia, जिसे माइक्रोसिटिक anemia कहा जाता है, जिसमें जो आरबीसीज होते हैं उनका साइज छोटा हो जाता है, वो पतले हो जाते हैं और पेल छल बिल्कुल छल्ले जैसे नजर आते हैं। और दूसरा anemia है जो फोलिक एसिड डेफिशिएंसी और बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी की वजह से होता है, जिसको मैक्रोसिटिक anemia कहते हैं, जिसमें आरबीसीज का साइज बढ़ जाता है और वो बड़े नजर आते हैं। तो पेरिफेरल स्मीयर एक टेस्ट से हम स्मीयर बना के देख सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको कौन सी iron की डेफिशिएंसी है। इसके अलावा हीमोग्लोबिन इंडेसिस किए जाते हैं, जिन्हें आपकी पूरी रिपोर्ट में M C V, M C H और एम सी एच सी कहा जाता है। इससे भी हम टाइप ऑफ anemia बता सकते हैं। और iron स्टोर्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है जिसे कहते हैं सीरम फेरिटिन। सीरम फेरिटिन से हम बता, बता सकते हैं कि आपके iron स्टोर्स कैसे हैं। और हाँ, serum iron, serum folic acid levels और सीरम बी ट्वेल्व लेवल्स भी कराए जा सकते हैं टू नो कि आपका कौन से टाइप का anemia है, क्योंकि उसका निवारण भी उसी हिसाब से किया जाता है। तो अब हम आते हैं अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, iron deficiency anemia से कैसे बचें।
iron रिच डाइट लेकर। iron के दो सोर्सेज होते हैं, एक वेजिटेरियन सोर्स, एक non vegetarian source. Non vegetarian sources हैं चिकन ब्रेस्ट, मछली, शेल फिश और सी फूड में अच्छा iron होता है। इवन एग में थोड़ी क्वांटिटी ऑफ iron होता है। हीम iron इसे बोलते हैं, ज़्यादा जल्दी एब्जॉर्ब होता है, बट सब लोग तो नॉन वेजिटेरियन नहीं होते हैं और वेजिटेरियंस के पास भी iron के इनफ सोर्सेज हैं। और वेजिटेरियन सोर्सेज हैं जैसे हरी पत्तेदार सब्जियां, सब लाल रंग के फलों में iron प्रचुर मात्रा में होता है। सो सेब हो गया, स्ट्रॉबेरीज हो गई, अनार हो गया और यहाँ तक कि ऑरेंज में भी iron होता है और सब सिट्रस फ्रूट में भी कुछ iron होता है। फिर है जैसे dry fruits, brown dry fruits, किशमिश, अंजीर और खजूर, गुड़ भी बहुत अच्छा iron का सोर्स है। बीन्स में, मटर में और iron फोर्टिफाइड सीरियल जो अवेलेबल है मार्केट में, इनमें भी iron अच्छी मात्रा में होता है। सो वेजिटेरियन सोर्सेज के iron को बढ़ाने के लिए आपको क्या करना चाहिए, तो मैं आपको क्विकली बताती हूँ कि इसके लिए आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो iron खाने के बाद लें या खाने के दो घंटे बाद। चाय और कॉफ़ी के साथ iron ना लें। iron और कैल्शियम दोनों साथ ना लें क्योंकि दोनों एक दूसरे की एब्जॉर्प्शन को you know fight करते हैं। और iron के साथ अगर आप विटामिन सी ले लें, जैसे ऑरेंज जूस के साथ या नींबू पानी के साथ iron लें, तो इसकी एब्जॉर्प्शन और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप iron हरी सब्जियों से ले रहे हैं तो आप इनको भिगो के लें। अगर सीड्स को और ड्राई फ्रूट्स को भी अगर आप भिगो के लेते हैं तो इनकी iron एब्जॉर्प्शन बढ़ जाती है। इसलिए इस बात को ध्यान रखें। अगर हाँ, अगर आप एंटासिड्स ले रहे हैं, यानी कि एसिडिटी कम करने की दवाइयाँ ले रहे हैं, तो उनको iron के साथ ना लें क्योंकि उसकी एब्जॉर्प्शन को वो कम कर देती हैं। और हाँ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप कि आप iron की कढ़ाई में अपनी सब्जियां बनाएं, इसलिए इससे आपका iron डाइट और भी इम्प्रूव हो जाएगा। सो pregnancy में iron deficiency बहुत ही कॉमनली देखी जाती है क्योंकि हीमोडाइल्यूशन की वजह से खून की कमी होती ही है। इसलिए iron की गोली आप थर्ड मंथ से शुरू करें। यह हमारी रिक्वायरमेंट है 30 टू 60 मिलीग्राम्स iron एक प्रेग्नेंट लेडी की, जो कि आपको 100 मिलीग्राम या 120 मिलीग्राम iron की गोली से आराम से पूरी हो जाती है। Iron, ferrous fumarate, ferrous sulphate, ferrous gluconate और आजकल एक स्पेशल iron पॉलीसैकेराइड कॉम्प्लेक्स के रूप में आता है जिसके side effects कम होते हैं, क्योंकि किसी किसी को iron सूट नहीं करता है। iron की iron की वजह से या तो कब्ज हो जाता है या लूज मोशन तक हो सकते हैं या किसी किसी को बदहज़मी हो सकती है।
ऐसी सूरत में या फिर अगर हीमोग्लोबिन बहुत ही कम है, आठ ग्राम से भी कम पर डेसीलीटर से कम है, तब उन्हें हम देते हैं आयरन इंजेक्शन, जो कि इंट्रामस्कुलर दिए जा सकते हैं। आयरन जेक्टोकॉस प्लस के नाम से हैं, जो कि सात से दस इंजेक्शन एक दिन छोड़ के एक दिन हम देते हैं। और आजकल एक स्पेशल आयरन आईवी इंजेक्शन आता है, जिसे हम एक normal saline 100 ml normal saline में 15 मिनट में इसको रन करते हैं और इससे भी एक या दो डोजेस से भी आयरन की भरपाई हो जाती है। इसे कहते हैं फेरिक कार्बोक्सी माल्टोस या एफसीएम इंजेक्शन। हाँ, और अगर आपको साथ ही साथ फॉलिक एसिड भी कम की डेफिशिएंसी या फिर बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है तो इनकी टैबलेट्स भी ज़रूर लें ताकि आपका एनीमिया की प्रॉब्लम को ठीक किया जा सके। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रेगनेंसी में आयरन डेफिशिएंसी से बचें और इस गुलाब की तरह महकते रहें। नमस्कार।